हां नेता जीज राहुल गादी को सुप्रीम कोट ने जो राहत दिया है उस पर आपकी क्या प्रत्क्रिया है मैं अरूर कमार सिवास्तो संजुजद भारत बचाओ समिधान बचाओ आंदोलन सुप्रीम कोट द्वारा राहुल गाधी को रहत हरा हाल में मिलना ही मिलना था क्योंकि यह तो एक खड़ेंद के तरह ताथ उनको मैक्सिमम सजा सुनाई गई थी जो आरोप उन पर लगाया गया है और जहां कि घटना है यह वो सड़ी यही नहीं है क्योंकि घटना करनाटक में हुई है और उस पर सुनवाई और F.I.R. कुजरात में हुई है जब इस देश में एक ठाने की घटना पर दूसरे ठाने में F.I.R. नहीं लिगे आई है इस केस को नहीं देखता है जो दूसरे जजज के जूरी जिक्शन का है तो यहां तो एक इस्टेट से दूसरे इस्टेट का मावला था यह किसी भी परगार से पोश्डीय नहीं है और जिस्टेज ने भी जिस्म स्टेट ने भी इसका काइड़ी जेज сцен nozzle है उस्हें पूरेश मोदी वास्तों में मोधी हैं मोधि कम्णूटी में मुसल्मान भी आते हैं सय्यद मोधि मुसल्मान थे पीलू मोधि पार्सी थे इसी तरह से नर्यंद्र मोदी जी बनिया है और पुडेज मोदी का किस जाट के नहीं पता है लेकिन इन्होंने मोदी ये सरनेम बाद में लगाना सुरू किया है और अभी तो राहुल गानदी को सुप्रीम कोर्ट से केवल इस्टे मिला है रात मिली है जब यह मामला पुल्ड रूप से मूल जज के पास मज़िट के पास देखा जाएगा तब इसका क्या लेड़ होता है यह देखने की बात है और तुरित गति से राहुल गानदी के मामले में उनको मैक गोड ने या निचली अदालत ने यह नहीं बताया कि मैक्सिमम सजा क्यों दी जा रही है किसी को भी कोई सजा देते समय यह बताना पड़ता है यह सजा क्यों दी जा रही है और क्यों इस तरह से मैक्सिमम सजा दी जा रही है यह ना बताया जाना ही यह बताता है कि कही न कह से अदालतों को प्रभावित किया गया है और प्रभाव में ले करके यह निड़े दिये गए हैं कि सुप्रीम पॉर्ट ने दूद का दूद और पानी का पानी कर दिया है यह तो केवल सत्ता में बैठे लोगों ने राहुल गादी को संसद से बाहर करने के लिए खाले दर रख जाथा अब बताईए कि राहुल गादी दुबारा संसद में आएंगे तो मोदी जी किस मूँ से उनकी बात का जबाब देंगे और संसद में कैसे उनके सामने पेश आएंगे या तो मविस्य के गर्थ में है लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह निड़े दे करके और राहुल गादी को राहत दे करके संबिधान की रख्षा किया है और पुरा देश और मुके रूप से हम भारत मचाओ संबिधान मचाओ आ झाल